अभी पार्सल अराइव हुआ है यह मैंने तेख सकते हैं किस तरह से यह पैकिंग हुई है तो अभी हम पैकिंग खोलते हैं और आपको बताते हैं कि मैंने क्या मंगवाया है जो वीडियो में पॉस्ट करूंगा और फिर हम कंटीनियू करेंगे थेंक यू एलो गाइज यह भी मैंने फाकेट खोल दिया है और सप्राइज दीरे धीरे खतम हो रहा है और यहां से यह मैंने ओर्डर किया है यह है एज जे कैम 5000 एक्स एलीट बहुत सारे रिव्यू देखने के बाद मैंने सोचा कि मैं एज जे कैम का अच्छा लोगो है ब्रैंडिंग जो की है और्डर करूँ आप देख सकते हैं यह तो इसके फीचर्स काफी सारे हैं यह यहां पर अटेश्मेंट कौन से कौन से दिये हैं इसके अंदर क्या के इंक्लूड है अब देख सकते हैं पूरी तरह से इस स्पेसिफिकेशन दिये हुए हैं जो कि यह कितना 12.4 मेगापिक्सल सुनी सेंसर है और अब यह है वाइड अंगल लेंस अप्टू 170 डिगरी 70 डिगरी से लेके अब 170 डिगरी तक आप सिलेक कर तकते हैं और फोटो के लिए आप देखिए 1.3 मेगापिक्सल से 12.4 मेगापिक्सल तक आप फोटो ले सकते हैं इमेज जेपेग में ही होंगे और वीडियो के लिए आप MP4 या .MOV फाइल यूज कर सकते हैं इसकी बैटरी 900 मिली एमपेर है और स्टोरेज कार्ड अप्टू 34 GB और सिलेक्टेड मॉडल में 64 128 GB आप कर सकते हैं और यह विंडोज इनकी जो ऑपरेटिंग सिस्टम है विंडोज एक्सपी के लिए वो तो कनेक्शन में आपको HDMI, Wi-Fi और USB 2 है यह शायद से अलग-अलग language में same specification दिया है ओके तो यह box चार दरफ से देख लिया है यह आपको बार कोड रीडर से आप डाउनलोड कर सकते हैं मैंने अलड़ी एक अपने मोबाल में डाउनलोड कर लिया है वो फिर मैं आपको दिखाऊंगा तो अब हम वीडियो फिर से पॉस करके boxing खोलते हैं यह अभी भी आप देख सकते हैं फुल प्लास्टिक में पैक है अभी दख open नहीं किया मैंने आपके साथ ही मैं इसे open कर रहा हूं कि यह इस तरह से open हो रहा है माप कीजिएगा बहुत ही गलत तहरी के से मैं यह बॉक्स कोल रहा हूं यह बॉक्स कोल दिया है इस तरह से यह बॉक्स कोल दिया है कि काफी हैवी बॉक्स है काफी सारा सामान है अंदर कि यह इस तरह से खुलता है यह वाव अच्छा शॉलिट कैमेरा है मिले हम एक्सेसरीस चेक कर लें कि यह आगे है कुछ स्ट्रिप्स है यह टेप्स है 3mm की सॉरी यह 3mm की टेप्स है यह स्ट्रिप्स है यह कैप है लेंस कैप है और यह यूएजबी जो कि लेटिस मोबाइल में लगता है वह दो माइक्रो यूएजबी केबल है यह आप हम देखते हैं काफी सारे अटेश्मेंट्स दिये हुए यह बाइक साइकल मांट है है यह हेलमेट माउंट है दो हेलमेट माउंट लग रहा है मुझे यह जो है प्राइपोर्ड माउंट केसिंग यह एक स्कुरू है और काफी सॉलिड है यह मतलब चीप कॉलिटी प्लास्टिक नहीं लग रहा है काफी अच्छा लग रहा है फील कि यह मौन पॉर्ड यह ट्राइपोड के लिए क्ष्क्रू है यह और कर्याटेश्मेंट है यह मौन पॉर्ड ट्राइपोड के लिए अट्श्मेंट है ये भी एक अटेश्मेंट है जो कि शाय से चेस्ट पे या हैलमेट पे आप लगा सकते हैं अगर थोड़ा सा मोल्डिंग चाहिए आपको या रोटेशन करने के लिए ये बैक कवर दिया हुआ है जो आप अगर आपका खराब हो गया आप इसे रिप्लेस कर सकते हैं इसमें लि स्पेर वाटर्पूफ के इस बैक डोर विथ होल्ड उखे तो यह इस है तो जाहर है कि यह वाटर प्रूफ नहीं है तो यह किस कारण से दिया हुआ है यह देखें अप साइल से एक होल है और दूसरा होल है तो यह अब आप में लगा सकते हैं पर ओनली यूस यह शिर्फ ड यह क्लोथ है माइक्रोफाइबर क्लोथ यह आपने देगा स्क्रू है स्टैन है साइकल माउंट है है हलमेट माउंट है और यह स्टिकर्स है और यह मैनुवल है मैनुवल्स भी काफी कलरिंग है अच्छी कॉलिटी की मैनुवल है अब दे सकते हैं कि कॉलिटी है पेजिस की काफी अच्छी है और बहुत ही मतलब इसमें इतनी कई तक हमेड की चानकरी नहीं है काफी सिंपल खैमरा है सिंपल से फीचर है ज्यादा ढीशेमार जैसे ड्रकेंन इस में काफी सारे çalинеZ उ ट्रिंस कर देए और इसृताष्ट अब तक तो यूज नहीं किया है कुछ फ्रेंडों ने यूज किया है ये और उनके रिव्यू के हिसाब से ही मैंने यह आर्डर किया है और मैंने सोचा मैं अपना रिव्यू भी दे दूं आपको अन्बॉक्सिंग तो हो गई है अब हम इसको साइड में रखते हैं यहां पर कैमरा देखते हैं तो यह सॉलिड देखते हैं एक हाथ से में पॉस करता हूं और यह कैप खोलता हूं कि मुझे पता नहीं है कि आप कैसे खुलता है और देखते हैं यह ओन होता है यह नहीं तो शायद से यह कि नहीं हुआ कि तो मैं पॉस्ट करता हूं वीडियो कि तो मैं सीख लिया है इसे कैसे अंबॉक्शिंग करते हैं कि अच्छ करते हैं कि अच्छ करते हैं कि अच्छ आप खांट कर देखेंग कि तो यह और मैं यहां से खोल देता हूं दो हाथ कि इसमें 30 मिटर्स का वाटर प्रूफ की गैरंटी देते हैं यह तर्टी मिटर्स तक मैंने हम ट्राइ करेंगे बट काफी होता है 30 मिटर्स शायद शे में खुद इतना अंदर ना जा पूँ पानी में तो यह इस तरह से पैक हो जाता है ठीक है अब हम कैमेरा बॉडी देखते काफी अब देखेंगे काफी छोटी है काफी छोटा है यह कैमरा तो मेरा हाथ ऐसे तो काफी बढ़ा है पर यह आप पकड़ लीजिए एक फूट नहीं सॉरी एक इंच दो इंच और तीन इंच की उंगली है मेरी तो अगर आप तीन इंच यहां पकड़ते हैं कि यह औरमोस्ट को दो इंच का है और ऐसे अब देखे तो यह एक इंच भी नहीं और काफी सॉलिड है यह पकड़ने में भी बैटरी चार्ज नहीं है मैंने और करके आन करने कि ट्राइग की है पर सारी कि अधिया सरी मुझे पना नहीं था ता है इसमें बैटरी काफी अच्छा है on screen display भी काफी अच्छा है एक दीजिएगा कि यहां पे पीछे इंडिकेटर लाइट है आप देख सकते हैं उपर भी लाइट है और और आगे भी लाइट है तो हर दरह से मतलब आप उपर से देखेंगे पीछे से देखेंगे या आगे से देखेंगे आपको पता चलेगा कि आपका कैमरा ऑन है या ओफ है यह फोटो कीचता है इसमें अभी memory card मेरे डाला नहीं है कि और मैंने 32 GB का memory card भी लिया है मैं भी आपको बता दिता हूं कि यह card order किया है 32 GB का कि स्ट्रॉंटम का तो कुछ अडेप्टर इसके साथ आया नहीं है इसके लिए और किया तो यह अभी कार्ट डाल के आपको बताता हूं देखिए यह बैक लाइट जो है कि काफी मतलब कि स्टैंड बाइ मोड पर चली गई तो फीचर काफी अच्छे लग रहे मुझे देखें वापिस से स्क्रीन अविलिबर हो गई है त्री मिनट अधिका रहा है और बैटरी भी दिखा रहा है कि लो है और माइक भी है और अभी तक कोई रेकॉर्डिंग मैंने की नहीं है तो द मैंने निकाला नहीं है अब तक अब खौस मुझे निकाला ही है और फिर भी काफी अच्छी तरह से और डी दिखा रहा है है ओके तो काफी अच्छा लगा मुझे तो हम इसके बाद मेरा दूसरा वीडियो के लिए आप बेट कीजेगा सारे फीचर्स मैं बैटरी चार्ज कर देखो फटा-फट से बैट भी ट्रेन हो रही है और फिर हम चेक करते हैं कि यह कितने बहतरीन तरह के से फोटो और वीडियोस लेता है और इसके मोड्स क्या-क्या है शुक्रिया मेरा अन्बॉक्सिंग देखने के लिए शायद से काफी बड़ा हो गया और डीटेल में अन् अगर आपको फसंद आता है तो लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए मेरी चैनल के लिए शुक्रिया दन्यवाद अलविदा